सब्सक्राइब कीजिए टेकनिकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत सुवागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफेश एपिसोड में और लेके आया हूँ आपके लिए बहुत एकमाल की टेक नियूज तो चले शुरू करते हैं दोस्तों यहां पर आज रिकॉर्डिंग हो रही है और मेरा टार्गेट है कि 10 विडियो लाइव तो अगर दोस्तों ही वीडियो आ जाती है 10 विडियो से पहले तो आप दुस्तों दबाना यहां पर लाइक का बट्टन और ऐसे मैं टार्गेट कम्लीट करते हैं 50,000 लाइक् और यहां पर दोस्तों पहला अपडेट है, वो निकल के आता है Qualcomm की तरफ से, जहां पर दोस्तों Qualcomm ने officially unveil कर दिया है Snapdragon 845 प्रोसेसर, हाला कि इसके बारे में अभी कुछ और डीटेल्स Qualcomm ने शेयर नहीं करी है, लेकिन इतना दोस्तों मालूम हो गया है कि यहां पर Xiaomi का Mi 7 वो पुछ दिखने को मिल जाएगा OnePlus 6 में भी शायद, दोस्तों आपडेट है, वो निकल के आता है MIT की तरफ से, और यहां पर दोस्तों MIT की तरफ से नहीं बायोलोजिकल 3D प्रिंटेड इंक, यह पर दोस्तों यह एक नई टाइप की जेल है, जो कि अलग-अलग चीजों के अग माल का सिस्टम है, आप इसके चाहे तो टैटो भी प्रिंट करवा सकते हैं, उसके बाद दोस्तों अगर किसी को बुखार है, अगर मालीजी टेंप्रिचर में कुछ चेंज हो रहा है, अगर दोस्तों मालीजी कोई और स्पेशल केमिकल से उसका को हो रहा है कनेक्शन, तो व यहां पर दोस्तों फिलाल अभी ओनर रॉंच किया था अपना नया 7X, लेकिन ऐसे में 10,000 से कम की प्राइस में शौमी जो हो एक तरीक से उस्ताद बनके बैठा है, उसके अलाबा कुछ लोग तोड़े घूम फिर जाते हैं दोस्तों कुछ दूसरे ब्रैंट की तरफ, लेक देते हैं, तो यहां पर दोस्तों फिर जांपल यह विंड की स्पीड को नापने के लिए एक ऐसा सेंसर है, जहां पर एक चक्री घूमती है हवा की मजद से उसके बाद दोस्तों आगे लगे हैं कुछ आपे गीर्स और वो दोस्तों गीर्स हैं वो टैप करते हैं तो यहां पर जो वाइफ़ी के सिगनल है वो जन्रेट होता है और ऐसे में आगे जो रिसीवर है वो उस पैटन के चलते हैं पता लगा लगा कि भईया जो स्पीड है विंड की वो क्या है, ऐसे दो दोस्तों वाटर के फ्लो को नापने के लिए, लाइट को नापने के लिए, तरह तर अगर आपके पास में है किसी सेलेक्ट बैंक का क्रेट या फे डेबिट कार्ड तो यहाँ पर पिक्सल 2 आपको मिल सकता है सिर्फ 39,999 रुपीज में और यह दोस्ते बहुत ही कमाल डील है जहाँ पर आपको कुछ कैश बैक मिलता है कुछ आपको मिलता है डिसकाउंट और यह मतलब एक बहुत ही किलर डील है हाला कि आइफोन 7 भी आपको इस प्राइस पर मिलेगा लेकिन प्लीज आइफोन मतले ना पिक्सल 2 ले सकते हो बहुत ही एक वैल्यू डील है स्पेसिफिकली उसके कैमरा को देखते हुए तो अगले अपडेट है वो निकल के आता है यहाँ गूगल सर्च को लेके और यहाँ दोस्तों गूगल ये बोलता है कि अभी हम कुछ इसे इंप्रूमेंट्स करने वाले हैं हमारे अल्गॉरित्म में जिसके बाद में जो फेक न्यूज है ना उसको हम काफी कम करेंगे यानि कि वो लेंक्स है पर जो वेबसाइट से हैं जहा पर 2D Materials वाले Electronics को लेके तो यहाँ पर दोस्तों पेपर की ओपर आपको शायद आगे चलके देखने को मिल जाएंगे Electronics और हाला कि यह concept आज का नहीं है दोस्तों यह बहुत ही पुरानी बात है लेकिन अभी यहाँ पर इनमें यह ability आ गई है कि यह दोस्तों काम कर यहाँ पर हम काम में लेते हैं वाई-फाई का फिर ब्लूटूट का वो ऐसे पेपर पेप्र प्रिंटिट दूस्तों सर्कृट जो हो देखने को मिल जाएंगे और यह मतलब एक अलगी लेवल की बात होती है यार मतलब आपने फिर शर्ट पैनली है आपने कहीं पर कुछ का जहां पर दोस्तों रिपोर्ट्स को यह इसी कहती है कि जो ऑवाई का next generation P device होगा वहांपर दोस्तों होगा 40 megapixel का rear camera, 24 megapixel की selfie और यहां पर जो rear camera setup होगा वो दोस्तों होगा 3 अलग लेंस processes वाला जहाँपर आपको मिल सकता है शायद एक wide angle lens इसके एलिथनों यहाँपर आपको वावे यहाँ पे 40 Megapixel लगा सकता है अपने किसी फोन में या नहीं तो अगला अपडेट है वो निकल के आता है Gas India Limited की तरफ से और यहाँ पर दोस्तों यह जो Gail Company है यह अभी कामे लेने वाली है ड्रोन्स को अपनी Gas Pipelines को अपनीटर करने के लिए जहाँ पर दोस्तों को कुछ Leakage वगर है तो जो ड्रोन्स हैं वहाँ पर कुछ SENSORS को लगाया जाएगा जिसके जो डेटा है उससे मालूम चल जाएगी जो Gas Pipelines है वो ठीक है या नहीं इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर सेटलेट टेकलाशिक के वहाँ तक से भी जो सर्विलियन से वो की जाएगी क्योंकि यहाँ पर जो Gas Pipelines वो गड़ा है वो डेफिनिले दोस्तों एक बहुत रिटिकल चीज होती है कि अगर जरासी भी कुछ गलती हो तो बहुत बड़ा हादसा भी हो सकता है तो यहाँ पर ड्रोन्स को इस काम में निकाला जाएगा दोस्तों अगला अपडेट है वो निकल के आता है एसूस के नोवा गो लैप्टॉप को लेके और यह दोस्तों लैप्टॉप है यहाँ पर लगा है प्रोसेसर, इंटल का नहीं, क्वैलकॉम का Snapdragon 835 और जो बैटरी है वो है 22 घंटे की और यह आता है अपने एक इंटरस्टिंग फिलिप डिजैन के साथ में जहाँ पर 13.3 इंजिस का स्क्रीन है, Windows 10 OS है लेकिन जो ताकत है वो मिल रही है यहाँ पर क्वैलकॉम की और साथ में इसमें SIM भी लगा सकते है जो मोडम है, वो सपोर्ट करता है speeds 1 GBPS तक और 22 घंटे के बैटरी वाला snapdragon लैप्टॉप असूस लेके आ चुका है, जिसका नाम है Nova Go, दोस्तों अगले अपडेट है 3.49 वाले प्लान में रोज का 2 GB देटा पूरे 28 दिनों तक और यहाँ पर जो 5.49 को दोस्तों प्लान है उसमें आपको मिलेगा रोज का 3 GB देटा पूरे 28 दिनों तक तो मतलब अटल जो वो डेटा बाट रहा है यार बहुत यह कमाल सी बात है मतलब जीओ से भी दोस्तों एक कदब आगे बढ़ गया है शायद अटल तो यह आते हैं दो नए प्लान्स अटल की दरफ से बाकिया आप रोज का कितना जीबी यूज करते हो बताना जरूर कॉमेंट्स में अपने बाइफा या फिर मोबाल लेटा सभी को मिलाने के बाद में दोस्तों अगला अपडेट है वो निकल के आता है यहाँ पर LG V30 Plus के लिए और यह दोस्तों इंडिया में लाँच होने वाला है 13 दिसेंबर को और V30 Plus का मतलब यह है कि यहाँ पर तो स्टोरिज या इंटरनल वो होगी 128 GB की और जो फोन की प्राइस से वो हो सकती है शायद 48-49,000 रुपीज तो ऐसे में काफी अच्छी डील दोस्तों हो सकता है फोन लेकिन गलती LG की किया इतना लेट क्यों लेके आते हो मतलब जब फोन लांच किया उस्टेंप लेकिया होया मार्केट में टकर दो थोड़ा सा Note 8 को या फिर पिक्सल वगरे को अभी 2-3 महीने के बाद में जब सब शांद बैटे है तब आप लेके आ रहे हो करते हो अपडेट साला कि मेरे वाले भी तक आया नहीं है लेकिन आने वाले एक दू दिन के अंदर आप सभी तक या अपडेट पहुंच जाएगा Android 8.1 और योका तो इसनों अगला अपडेट निकल के आता है वो है यहाँ पे ATL की दरफ से और यहाँ पे दूस्तों ATL ने अभी पार्टनर किया है Intex के साथ में जहाँ पे दूस्तों लेके आए है अपनी वो ही अजीब सी स्कीम effective price जो है 1649 रुपीज की पहले इतना जमा कराओ फिर इतने साल तक फोन को यूज करो यह मतली प्लैन डालो उसके बाद में हाँ को देंगे cashback तरपा-तरपा के ATL Payments Bank में मतलब यह यार क्यों ATL स्कीम लेके आ रहा है मतलब जब से जीओ फोन है उसके बाद से वो Micromax आगया भारत One को लेके अपने BSNL के साथ में उसके बाद में यहाँ पे जो है वो कर रहा है partnership लावा के साथ में Carbon के साथ में और यहाँ पे अभी Intex के साथ में मतलब क्या मजा के यार तो थावच अगला update है वो निकल काता है Xiaomi Redmi 5 Redmi 5 Plus को लेके और इनकी कुछ price लिगों के निकल के आई है launch से पहले दोस्तों जहांपे जो price है वो हो सकती है 11, 12, 13, 14, 1000 के आसपास क्योंकि यहाँ पे होंगे multiple variants अलग-अलग RAM capacity, अलग दोस्तों यहाँ पे होगी storage फिर Redmi 5 भी है, Redmi 5 Plus भी है तो देखते हैं कि यह phones इंडिया में कब तक आते हैं और इंडिया में इनके price क्या हो सकती है क्योंकि यह दोस्तों होने वाले हैं बहुत ही interesting device जहांपे Xiaomi की तरफ से पहली बार हमको देखने को मिलेगा 18,09 वाला aspect ratio दोस्तों final update है, वो निकल के आता है यहाँ पे Xiaomi के ही Mi A1 को लेके और यह दोस्तों अभी आपको मिल रहा है 2000 रुपे के discount पे, Flipkart को चल रहा है आफर वहाँ पे, तो यह भी आपको मिल जाएगा 12,990 रुपे का 4GB RAM है, 64GB की storage है फोन 13,000 रुपे में बुरा नहीं है अगर आपको लेना है तो उसका आप ले सकते हैं Tommy Case, मी A1 को दोस्तों बस यही थे आज के सारे अपडेट्स मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपका कोई और सवाला सुझाव हो तो आप लीचे कमेंट करना मत भूलिएगा, अगर आपने इस वीडियो को भी तेक आपके शेर नहीं किया है, तो लाइक भी कर दीजिए, शेर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ही मत भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लिए रुजाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूँ फिलाल के लिए इतना ही दोस्तों, जैहन्द, बंदे मातरम